दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। खत्म हुआ इंतजार जिसका इंतजार करोड़ों भारतीय कर रहे थे। जी हां दोस्तों, वतन लौटने के बाद पहली बार तोड़ी अभिनंदन ने चुप्पी, जाने क्या बोले जाबाज पायलट, पूरी जानकारी लेंगे। लेकिन उससे पहले एक निवेदन करना चाहता हूं, आप में से जो भी अभिनंदन जी के फ़ैन हो वो नीचे एक लाल बटन बना होगा, उसको दबाकर चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम क्योंकि हम इनसे जुड़ी लगातार सबसे तेज़ अपडेट आपको Provide करेंगे। कोई भी न्यूज़, कोई भी नोटिफिकेशन आएगा, हम आपको सबसे पहले सूचित करेंगे। तो पूरी खबर कुछ इस प्रकार निकल कर आ रही है, आइए देख लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, भारत जिस पल का इंतजार कर रहा था वो पल करीब 60 घंटे के बाद आया, जब पाकिस्तान की ज़मीन से देश की ज़मीन पर जाबाज पायलट अभिनंदन ने अपना पहला कदम रखा। उनकी एक झलक पाने के लिए भारतवासी सुबह से वहां आ चुके थे। वो लगातार डटे हुए थे और देश के जवान की एक झलक पाने को बेताब थे। वतन लौटने के बाद पहली बार अभिनंदन ने अपनी चुप्पी तोड़ी। क्या कहा आपको बताएंगे इस वीडियो में, चलिए आपको बताते हैं। नीले कोट में देखते ही झूम उठी जनता। जी हाँ दोस्तों, दोपहर 12 बजे पाकिस्तान ने उनकी रिहाई का समय बताया था। हालांकि ये समय दो बार बदला गया। इसके बाद आखिरकार नौ बजकर इक्कीस मिनट पर उन्होंने बाघा बॉर्डर के सहारे भारत में पहला कदम रखा। पाकिस्तानी सैनिकों के साथ वो बाघा बॉर्डर आए, जहां से उनको भारतीय जवानों को सौंप दिया गया। नीले कोट में अभिनंदन की पहली झलक देखते ही देश की जनता भारत माता की जय के नारे लगाकर झूमने लगी। जाने भारत आने के बाद अभिनंदन सबसे पहले क्या बोले। भास्कर डॉट कॉम की खबर के मुताबिक अभिनंदन भारत आने के बाद काफ़ी खुश नजर आए। इस दौरान उनका पहला बयान भी सामने आ गया। वो ज़्यादा कुछ नहीं बोले, लेकिन इतना ही बोला कि देश में आकर बहुत अच्छा लग रहा है, वतन लौटकर मैं बहुत खुश हूँ। अभिनंदन को मेडिकल चेकअप के लिए भेज दिया गया है, वहाँ उनकी पूरी जांच होगी और इसके बाद वायुसेना उनसे सवाल पूछेगी। तो दोस्तों, जैसा कि आप सभी जानते हैं, फिर से वायुसेना में वापस आने के लिए इनको कुछ कड़ी परीक्षाओं से गुजरना होगा, जिसके बाद ये फिर से अपने पद पर आ पाएंगे। तो पहली बार इन्होंने बोला, जो पहला शब्द इनके मुख से था, इन्होंने कहा था कि वतन में आकर खुश हूँ और देश में वापस आकर मुझे अच्छा लग रहा है। तो ये बातें थी जो उनके मुख से पहली बार निकली। आगे की अपडेट हम आपको देते रहेंगे। प्लीज़ नीचे एक लाल बटन बना होगा जिसको दबाकर तुरंत चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आज के वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।